स्वागत है सभी ग्रामीण डाक सेवकों का। आप सभी लोगों के लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ जो आप सभी को ऑलरेडी पता है, क्योंकि ट्रांसफ़र से रिलेटेड नोटिस तो पहले से ही आ चुका है, लेकिन ये बहुत कम लोगों को पता है कि ट्रांसफ़र से संबंधित एक नया नोटिस जारी हुआ है, जिसमें कि जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट है वो नए फॉर्मेट में आ चुका है। तो देखिए, ये जो नोटिस है ये अभी हाल ही में आया है 15/7/2021 में। तो जिन लोगों ने अभी तक ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं किया है वो लोग ध्यान रखें कि नए फॉर्मेट में ही भरकर अपना ट्रांसफ़र का आवेदन करें। तो यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की तरफ से ये नोटिस आया है, इसको हम एक बार डिटेल में देखेंगे और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको कि फॉर्म कैसे भरना है, इसके अलावा स्थानांतरण के लिए जो आवेदन आप करेंगे उसका प्रत्युत्तर, उसका जो रिप्लाई है वो आपको कितने दिन के अंदर मिल जाना चाहिए, ये सारी बातें और भी बहुत सारी ध्यान देने योग्य बातें जिससे आपका फॉर्म कहीं पे अटके ना, पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाए और आपको जल्द से जल्द अपनी मनचाही जगह पर होम टाउन में आपका ट्रांसफ़र हो जाए। उसके लिए मैं सारी बातें इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही यदि आप नए हैं तो चैनल NS Learning को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Never stop learning. तो चलिए हम फॉर्म के ऊपर चलते हैं कि किस तरीके से आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है। सबसे पहले यहाँ पर ये जो PDF है इसके अंदर एक फॉर्म का फॉर्मेट दिया हुआ है, उसी फॉर्मेट में आपको जो है आपका आवेदन करना है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एनेक्सचर फर्स्ट में application for transfer of Gramin Dak Sevak. तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, आपकी जो पोस्ट है वो लिख दीजिए, जैसे कि आप GDS BPM है या GDS ABPM है। उसके साथ ही साथ आपको अपना सब डिवीजन लिखना है, डिवीजन लिखना है और सर्कल नेम लिखना है। सर्कल नेम वही होता है जिस स्टेट में आप कार्यरत हैं। तो ये तो हो गया जो अभी आपकी पोस्ट है उसके बारे में। उसके बाद जब से आपकी ज्वाइनिंग हुई है जीडीएस पोस्ट पर, उसकी डेट यहाँ पे आपको भरनी है। देन एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखनी है कि आप ग्रेजुएट हैं, 10th पास्ड हैं, 12th पास्ड हैं, जो भी है आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है। देन सिंगल है या मैरिड है। उसके बाद आपका टी आर से टी आर सी ए लेवल कितना है, 1 है, 2 है, क्या है, आपकी बेसिक सैलरी कितनी है, 10,000, 12,000, 14,000 जो भी है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है जो अभी करंट में आपका है। उसके बाद नंबर 7 पॉइंट में क्या दिया हुआ है, GDS post for which transfer is sought for. अब आपको जहाँ पर भी ट्रांसफ़र लेना है वहाँ पर किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वो यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद आपको संबंधित बीओ का नाम लिखना है जहाँ पे आप ट्रांसफ़र चाहते हैं, सब ऑफिस का नाम, हेड ऑफिस का नाम और रीजनल ऑफिस का जो भी आपके पड़ता है वो यहाँ पर मेंशन कर देना है। नंबर 8 पर आता है डिवीज़न और circle to which transfer is sought, यानी कि जहाँ पर आप ट्रांसफ़र चाहते हैं वो डिवीज़न कौन सा है और वो सर्कल कौन सा है।
पॉइंट नंबर नाइन में whether transfer sought is mutual, यदि आप म्यूचुअल ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं यानी कि एक बंदा इधर आ रहा है और एक बंदा इधर से इधर जा रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, म्यूचुअल ट्रांसफ़र बोलते हैं। एक दूसरे के स्थान पर जो पोस्टिंग होती है उसे बोला जाता है म्यूचुअल ट्रांसफ़र। तो यदि म्यूचुअल है तो आपको यस करना है और नहीं है तो आपको लिख देना है नो। नेक्स्ट आपको क्या दिया हुआ है पॉइंट नंबर 9.1 में, इफ़ ऑन म्यूचुअल ग्राउंड, यदि म्यूचुअल ग्राउंड पर है तो आपको यहाँ पर इंगेजमेंट की डिटेल डालनी है। उसके अलावा यदि आप नहीं हैं तो आपको अपनी जो भी ट्रांसफ़र की चॉइस है वो यहाँ पर टोटल 10 चॉइस आप लोग जो है फिल कर सकते हैं। देन आपको दिया हुआ है यहाँ पर 11 में आपका जो नाम है वो यहाँ पर फिल कर दें और डेट, किस डेट को आप फिल कर रहे हैं वो यहाँ पर आपको भरनी है। उसके बाद हम चलते हैं आगे नेक्स्ट, इसका फर्स्ट पॉइंट जो है आई हियर बाय डिक्लेयर, भाई आप ट्रांसफ़र कहाँ से कहाँ पे चाहते हैं वो यहाँ पे भर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर हम यहाँ पर आपको क्या करना है, डेट डालनी है आपकी फॉर्म जब आप सेंड कर रहे हैं, प्लेस आपका बीओ और एसओ जो भी पड़ता है यहाँ पे प्लेस डाल दें। उसके बाद यहाँ पर आप सिग्नेचर कर लें अपने जो भी जीडीएस है, और साथ ही अपना जो पोस्ट है वो भी यहाँ पर ज़रूर लिख दें। उसके बाद यहाँ पर पॉइंट नंबर 12 में आपको कुछ भी नहीं करना है। ये काम किसका है, जहाँ पर आप भेज रहे हैं, head of engagement unit division, वो लोग जो है आपका यहाँ पर नाम फिल करेंगे, डेट लिख करके उनका साइन सील सिग्नेचर करके उसको आगे फॉरवर्ड करवा देंगे जहाँ पर आप ट्रांसफ़र चाहते हैं। तो इस प्रकार से ये छोटा सा फॉर्म है जिसको आप एक से दो मिनट के अंदर पूरा का पूरा भर सकते हैं। तो यहाँ पर गड़बड़ी ना करें, सब डिवीज़न, डिवीज़न, सर्कल इत्यादि लिखने में। यदि आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट के माध्यम से हमें पूछ सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। अब देखिए, आप सभी लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आपको चिंतित होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यदि आपने आपका लेटर एप्लीकेशन भिजवाया है और उसके इतने दिनों के अंदर अंदर आपको वापस से रिप्लाई नहीं मिला है, कोई एक्शन नहीं लिया गया है, तो आप फिर से वहाँ पे इंक्वायरी कर सकते हैं, क्योंकि उनको इतने समय के अंदर अंदर क्या करना है, अपना जो भी एक्शन है वो लेना है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जैसे कि विद इन डिवीज़न की बात होती है तो कितना टाइम मिलेगा यहाँ पर, within thirty days of receipt of application. इसका क्या मतलब हुआ, यदि आप सेम डिवीज़न में ट्रांसफ़र चाहते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे, तो उनको कितना टाइम मिलेगा, थर्टी डेज़ का। इसके अलावा यदि एक रीजन, विद इन रीजन के अंदर यदि आप ट्रांसफ़र चाहते हैं तो उसके अंदर क्या होगा, उनको पंद्रह दिन की समयावधि मिलेगी जिसमें वो अपना जो भी एक्शन है वो ले लेंगे। उसके बाद विद इन सर्कल की बात आती है, एक ही सर्कल के अंदर यानी एक ही स्टेट के अंदर यदि कोई ट्रांसफ़र चाहता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर, तब भी उनको केवल कितना समय मिलेगा, पंद्रह पंद्रह दिन मिलेंगे।
तो यही चीज़ आउट ऑफ सर्कल के लिए है। यदि आप एक सर्कल से दूसरे सर्कल में भी जाते हैं, that means यदि आप सपोज एमपी से राजस्थान में जाना चाहते हैं या फिर आप समझ लीजिए कि महाराष्ट्र से एमपी में जाना चाहते हैं, ऐसा कोई भी ट्रांसफ़र यदि आप चाहते हैं तो उसमें भी उनको केवल जो समयावधि मिलेगी वो केवल पंद्रह दिन ही मिलती है। तो यदि पंद्रह दिन में कोई एक्शन नहीं लिया जाता है तो आप वापस उनको अप्लाई कर सकते हैं। आपका ये अधिकार होगा कि आप उनसे फिर से जवाब मांग सकते हैं कि हमारे एप्लीकेशन का क्या स्टेटस रहा है। वैसे तो इस नोटिस के अकॉर्डिंग अब उनकी भी जवाबदारी बन जाती है यहाँ पर कि वो इतने दिए हुए टाइम लाइन के अंदर, टाइम लिमिट के अंदर आपको रिप्लाई कर दें। अब देखिए यहाँ पर आपको ट्रांसफ़र कितनी बार आप जो है करवा सकते हैं। यहाँ पर लिमिटेड ट्रांसफ़र होते हैं यदि आप जीडीएस पोस्ट पर ही रहते हैं तो ऐसे में लड़कों के लिए दो बार चांस मिलते हैं उनकी पूरी जीडीएस लाइफ में, और लड़कियों के लिए तीन बार चांस दिए जा सकते हैं। यानी लड़के दो बार ट्रांसफ़र करवा सकते हैं और लड़कियां तीन बार ट्रांसफ़र करवा सकती हैं। अब देखिए पॉइंट नंबर टू देखिए आप लोग। पॉइंट नंबर टू में ये बता रखा है कि आप जहाँ पर भी ट्रांसफ़र चाहते हैं, जिस भी डिवीज़न में ट्रांसफ़र चाहते हैं, उसके अंतर्गत जीडीएस पोस्ट के लिए आपके पास टोटल दस चॉइस है। यानी कि आप दस अलग-अलग बीओ के लिए फॉर्म भर सकते हैं और वो प्रेफरेंस वाइज आपको भरना है कि सबसे पहले आपको कहाँ चाहिए, दूसरे नंबर पे कहाँ चाहिए, अगर दूसरा नहीं हो पा रहा है तो तीसरे नंबर पे कहाँ चाहिए एंड सो ऑन। तो फर्स्ट चॉइस आपको वही भरनी चाहिए जहाँ पर आपको जाना है। अब आगे थोड़ा सा और डिटेल में जानकारी देख लीजिए। यदि आप जीडीएस पद पे हैं तो आपको ये जानकारी भी होनी चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, हम दुविधा में होते हैं और कंफ्यूजन में होते हैं, तो हम ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई तो कर देते हैं, लेकिन फिर वापस से लगता है कि यार नहीं, जहाँ पे मैं जॉब कर रहे हैं हम लोग वही स्थान हमारे लिए सही है। तो ऐसे में फर्स्ट प्लेस जहाँ से आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर रहे हैं सेकंड प्लेस पे जाने के लिए, तो आपको क्या करना है, यदि अब आपका मन वापस ये हो गया है कि अब यहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं लेना है, आपको यहीं पर रहना है, तो ऐसे में क्या होगा, आपने जो एप्लीकेशन इस पद के लिए ट्रांसफ़र की थी उसको पंद्रह दिन के अंदर अंदर वापस से क्या कर दें, मना कर दें। पंद्रह दिन के अंदर अंदर आप अपनी एप्लीकेशन की रिक्वेस्ट को क्या कर लें, विड्रॉ कर लें। इससे क्या होगा, आपका जो चांस है वो उसमें नहीं गिना जाएगा। सपोज़ दो बार आपको चांस मिलता है लड़कों को, तो एक बार फर्स्ट टाइम उन्होंने आवेदन तो कर दिया, लेकिन अब वो चाह रहे हैं कि नहीं, जहां हम हैं वहीं पर ठीक है, तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर वापस रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि नहीं, मुझे ये ट्रांसफ़र नहीं चाहिए। ऐसे में आपके ये जो दो चांस हैं वो दो के दो ही बने रहेंगे, ये ख़राब नहीं होंगे। इन फ्यूचर आप इसको यूज़ में ले सकते हैं। अब देखिए एक इम्पोर्टेंट चेंज क्या है इस PDF में, जो नया नोटिफिकेशन है इसके अंदर क्या इम्पोर्टेंट चेंज आया है। पहले आप जब काम कर रहे थे एज अ जीडीएस तो वहाँ पर बॉयज़ के लिए अलग एक्सपीरियंस था और गर्ल्स के लिए अलग एक्सपीरियंस होना बताया था। किसके लिए? ट्रांसफ़र के लिए। तो बॉयज़ के लिए पहले बताया गया था कि कम से कम बॉयज़ को दो सालों का एक्सपीरियंस होना चाहिए आफ्टर ज्वाइनिंग और गर्ल्स को वन ईयर का। लेकिन यहाँ पर गर्ल्स और बॉयज़ को हटा कर के लिए सभी के लिए समान कर दिया गया है, यानी कि जब से आपकी ज्वाइनिंग हुई है तो ज्वाइन होने के एक साल के बाद आप लोग क्या कर सकते हैं, कभी भी ट्रांसफ़र के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं any time during the year. अब बात आती है म्यूचुअल एक्सचेंज ट्रांसफ़र की, तो ये फैसिलिटी भी वन ईयर के बाद ही होती है, ठीक है, available to all GDS on completion of one year, यानी कि एक साल जो है आपस में जो भी म्यूचुअल ट्रांसफ़र चाहते हैं उनका हो जाना चाहिए। उसके बाद ये बताया गया है कि म्यूचुअल ट्रांसफ़र तो बहुत ही जल्दी से हो जाता है, क्योंकि किसी को कोई आपत्ति नहीं है, दोनों जगह सीटें फिलअप हो रही है, फुल हो रही है, तो ऐसे में ये जो म्यूचुअल ट्रांसफ़र होते हैं वो बहुत जल्दी कर दिए जाते हैं। अब देखिए, आप लोग सोचेंगे कि ये जो पंद्रह दिन की अवधि दी हुई है एक्शन लेने के लिए अथॉरिटीज़ को, डिवीज़न ऑफिस में जो भी है जहाँ पे आप अप्लाई करेंगे, वो किस लिए दी हुई दी हुई है, पंद्रह दिन की, तीस दिन की, वो इसीलिए दी हुई है क्योंकि यहाँ पर इनको क्या करना पड़ता है, वेरिफिकेशन करना पड़ता है, कास्ट का, एजुकेशन का, पुलिस वेरिफिकेशन, ये सारे वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपका ट्रांसफ़र जो है वो इशू किया जाता है, आपको परमिट किया जाता है। एक रूल इसमें और ये भी है कि जहाँ से आप ट्रांसफ़र ले रहे हैं, जहाँ पे आप ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं, तो वहाँ पर, वहाँ से ट्रांसफ़र अन्य जगह पर होने के बाद आप वापस से सेम प्लेस पर ज्वाइन नहीं कर सकते हैं। साथ ही कुछ जो जीडीएस है, ग्रामीण डाक सेवक हैं, उनको ये भी कन्फ्यूज़न रहता है कि हम कौन से लेवल से कौन से लेवल पर ट्रांसफ़र लें, क्या हम बीपीएम से एबीपीएम पोस्ट पर ट्रांसफ़र ले सकते हैं, क्या हम बीपीएम से बीपीएम पर ही जा सकते हैं, या फिर क्या एबीपीएम जो है वो बीपीएम की पोस्ट के लिए भी आवेदन कर सकता है यदि कहीं पे खाली हो। तो ऐसे कन्फ्यूज़न के लिए यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि आप कहाँ से कहाँ पर जो है ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। जैसे फर्स्ट में आपको दिया हुआ है बीपीएम लेवल वन में यदि हैं आप, ठीक है, तो आप बीपीएम लेवल वन के लिए टीआरसी स्लेब टू के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। और जो बीपीएम लेवल वन पर पोस्टेड है वो एबीपीएम और डाक सेवक लेवल टू के लिए भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से यदि कोई बीपीएम लेवल टू में है तो वो कहाँ करवा सकता है, बीपीएम लेवल टू में ही, जहाँ पर टीआरसीए स्लेब थ्री है वहाँ पर करवा सकता है। सिमिलरली एबीपीएम डाक सेवक जो लेवल वन में है वो कहाँ पर ट्रांसफ़र ले सकते हैं, एबीपीएम डाक सेवक level one in TRCA slab one पर भी ट्रांसफ़र ले सकते हैं। इसी तरीके से आप इसमें पढ़ सकते हैं कि किसके लिए कहाँ पर जो है सही है अप्लाई करना। अब देखिए, एक रूल और आपके फेवर में यहाँ पर दिया हुआ है कि यदि आपने कोई इंक्रीमेंट लिया है, कोई अर्निंग की है, आपने नंबर ऑफ इंक्रीमेंट किए हैं, तो वो आपके एज it is रहेंगे, उसमें आपको डिक्रीज़ नहीं किया जाएगा। दूसरी बात दूसरी बात यहाँ पे क्या है कि जो टीआरसी स्लेब है वो भी आपके ड्रॉप नहीं की जाएगी।
तो ये थी कुछ इम्पोर्टेंट बातें इस नए नोटिस के अकॉर्डिंग। तो आप सभी जो जीडीएस हैं, आप सबसे यही निवेदन है मेरा कि जो फॉर्म है वो आहिस्ता से अच्छे से ध्यान से भरें, फॉर्म में गलती ना करें ताकि रिजेक्ट होकर के वापस ना आए आपके पास में। अदरवाइज़ हो सकता है कि फिर आपको वापस अगले साल का वेट करना पड़े जब आपसे आवेदन मांगे जाएं। वैसे तो आप अब कभी भी कर सकते हैं आवेदन, लेकिन उसमें डिले हो सकता है। तो अच्छा है कि अभी आपके पास मौका है तो अभी आप अपना ट्रांसफ़र नियत जगह जहाँ पर आप चाहते हैं वहाँ पर करवा लें। और यदि आप पोस्ट ऑफिस से जुड़ी जानकारी चाहते हैं तो हमारा Telegram चैनल है at the rate Indian at post, I N D I A N Indian at post. इस ग्रुप से, इस चैनल से आप लोग Telegram पर जुड़ सकते हैं और जो भी नई अपडेट्स हैं, जो भी जानकारी पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड है, हम यहाँ पर प्रोवाइड करवाते हैं। आप लोग अपने डाउट्स भी यहाँ पे पूछ सकते हैं, क्वेरीज कर सकते हैं, आपको बिल्कुल आपका जवाब दिया जाएगा। तो बने रहिए NS Learning के साथ में। Bye bye, take care.